दोपहर तक स्पॉन्सर्ड बाय कौटिल्य अकेडमी रीवा। नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के ऐलान के बाद कि राज्यसभा में कांग्रेस की तरफ से विवेक तन्खा जाएंगे। इस ऐलान के बाद आज विवेक तन्खा ने अपना नामांकन भी भर दिया है, नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। कमलनाथ की मौजूदगी में विवेक तन्खा ने राज्यसभा के लिए नामांकन पत्र दाखिल किया। उनके साथ नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह, एनपी प्रजापति, तरुण भनोट भी मौजूद रहे। इससे पहले पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरुण यादव सोमवार को भोपाल पहुंचे थे। एमपी में राज्यसभा की तीन सीटें खाली हो रही हैं। इसमें दो सीटें BJP के खाते में हैं और एक सीट कांग्रेस के खाते में है। ऐसे में कांग्रेस के राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा का कार्यकाल 29 जून को खत्म हो रहा है और अब फिर से राज्यसभा के लिए विवेक तन्खा का नाम साफ कर दिया गया है। आज विवेक तन्खा ने नामांकन भी दाखिल कर दिया है, नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। जब यह चर्चाएं चल रही थी कि इस बार राज्यसभा में किसे भेजा जाएगा, तब विवेक तन्खा का नाम तो था ही, इसके अलावा भी और नेताओं का नाम था राज्यसभा भेजे जाने के लिए, लेकिन कांग्रेस ने सहमति विवेक तन्खा के नाम पर ही जताई। नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह, दिग, दिग्विजय सिंह, कमलनाथ, तमाम लोगों ने विवेक तन्खा के नाम पर सहमति जताई और विवेक तन्खा ही राज्यसभा चुनाव के लिए आगे भेजे जा रहे हैं। नामांकन पत्र भी आज उन्होंने दाखिल कर दिया है। दोपहर तक की दूसरी खबर की बात करते हैं। दूसरी खबर भी राज्यसभा चुनाव से ही जुड़ी हुई। कांग्रेस की तरफ से विवेक तन्खा का नाम सामने आ चुका है। BJP के खाते में दो सीट हैं, जिसमें से एक पर आ, कविता पाटीदार प्रत्याशी रहेंगी, वहीं दूसरा नाम अभी तक साफ नहीं है और ये नाम कौन सा होगा सबकी नज़र इस पर बनी हुई है। एक बात की चर्चा इस बीच तेज हो रही है कि दूसरी सीट पर किसे मौका दिया जाए। इस बीच BJP के सीनियर नेता ने ग्वालियर चंबल से आने वाले BJP के दिग्गज नेता को राज्यसभा भेजने की मांग की है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के भांजे और पूर्व मंत्री अनूप मिश्रा के बजरंग दल के पूर्व राष्ट्रीय संयोजक और हिंदूवादी नेता जयभान सिंह पवैया को राज्यसभा भेजने की पैरवी की जा रही है। BJP की तरफ से ये मांग उठ रही है कि जयभान सिंह पवैया को राज्यसभा भेजा जाए। उन्होंने कहा है कि जयभान सिंह पवैया एक योग्य व्यक्ति हैं और उन्हें राज्यसभा में जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि एक नाम आ, की तो घोषणा हो गई है, दूसरे नाम की घोषणा BJP जल्द करेगी। और इस पर गौर करने वाली बात यह है कि जयभान सिंह पवैया के नाम पर कांग्रेस भी अपना समर्थन जता रही है। कांग्रेस की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि जयभान सिंह पवैया को राज्यसभा भेजा जाना चाहिए। अब देखना होगा कि पहले नाम को क्लियर करने के बाद, कविता कविता पाटीदार के नाम आ, को क्लियर करने के बाद क्या जयभान सिंह पवैया को राज्यसभा भेजा जाता है या नहीं, या फिर उनकी जगह पे किसी दूसरे को भेजा जाएगा और वो दूसरा नाम कौन सा होगा ये देखना होगा। दोपहर तक स्पॉन्सर्ड बाय कौटिल्य अकेडमी रीवा।